हमारे इस चैनल में संस्कृत की कई वीडियोस जैसे जानवरों के नाम, पक्षियों के नाम, फलों के नाम, रंगों के नाम, फूलों के नाम, सबचियों के नाम, शरीर के अंगों के नाम, घरेलिव वस्तुओं के नाम, अनाजों के नाम, कपड़ों के नाम, स्कूल में यूज की जाने वाली वस्तुओं के नाम, अलंकार, कारक, संधी, संस्कृत शलोक, अनुवाद, शब्दार्थ, शब्द रूब, गिन्ती, नदियों के नाम, शहरों के नाम, मंदिरों के नाम, महीनों के नाम, रित्मों के नाम, सब्ताह के नाम, मुहावरे, लकोक्तियां जैसी और भी कई वीडियोज अविलेबल हैं। हेलो स्टुरेंट्स, आज हम सिखेंगे फूर्च नेम इन संस्कृत, यानी खाने वाले वस्तूओं के नाम, संस्कृत में। तो आईए, शुरू करते हैं। सबसे पहले हमारा है ब्रिकफास्ट, यानी सुभे का नास्ता। नास्ता को संस्कृत में कहते हैं प्रात राशह। अगला है लंज, यानी दोपहर का भोजन। इसको संस्कृत में कहते हैं अहराशह। अगला है रात का खाना, यानी डिनर। इसको संस्कृत में कहते हैं नक ताशह। अगला है रोटी, रोटी यानी ब्रेड इसको संस्कृत में कहते हैं मृदु रोटी का। अगला है अन, यानी ग्रेन, ग्रेन को संस्कृत में कहते हैं अन्नम। अगला है आटा, यानी फ्लोर, आटा को संस्कृत में कहते हैं चुरण। अगला है पूरी, पूरी को हिंदी में भी कहते हैं पूरी और संस्कृत में कहते हैं पूरी का। अगला है बाजरा बाजरा को संस्कित में कहते हैं प्रियंगू अगला है वीट यानि गेहूं गेहूं को संस्कित में कहते हैं गौदुमुह अगला है ग्रेन यानि धान धान को संस्कित में कहते हैं धान्यम अगला है जव जव को संस्कित में कहते हैं यवाः अगला हमारा है पीनट्स पीनट्स को हिंदी में कहते हैं मुदगफली और संस्कित में कहते हैं मुदगफली अगला है मुंग मुंग को संस्कित में कहते हैं मुदंगह अगला है उरद उरद को संस्कित में कहते हैं माशह अगला है वीट रोटी यानि गेहूं की रोटी इसको संस्कित में कहते हैं गोधुम रोटी का अगला है तली हुई रोटी यानि फ्राइड रोटी इसको संस्कित में कहते हैं अंगगार रोटी का यानि अंगार रोटी का अगला है तेल वाली रोटी यानि ओल्ल रोटी इसको संस्कित में कहते हैं तैल रोटी का अगला है जौर की रोटी इसको संस्कित में कहते हैं जूरन रोटी का अगला है रागी रोटी रागी रोटी को संस्कित में कहते हैं कोदवरन रोटी का या कोदण रोटी का अगला है गेहुपमा यानी वीट उपमा इसको संस्कित में कहते हैं गोधुम पिस्टिका अगला है परण्था परण्था को संस्कित में कहते हैं परण्टः अगला है चित्रना चित्रना को संस्कित में कहते हैं चित्रानम अगला है तिल तिल को संस्कित में कहते हैं तिलह अगला है महसूर यानि मशूर मशूर को संस्कित में कहते हैं मशूरह अगला है डाल डाल को संस्कित में कहते हैं सूपह या ददिद लम अगला है करी करी को संस्कित में कहते हैं बियंजनम अगला वर्ड हमारा है डाल करी डालकरी को संस्कित में कहते हैं साक सूपह या दधिलम सूपह अगला है अचार अचार को संस्कित में कहते हैं उपदसम या उपदसह चटनी को संस्कित में कहते हैं उपशेचनम अगला है सबजी को संस्कित में कहते हैं बेंजनम सबजी का सूप यानि बेजिटेबल सूप इसको संस्कित में कहते हैं साक तरला अगला है तली हुई सबजी यानि फ्राइट करी इसको संस्कित में कहते हैं भरजित साकम अगला है भरवा करी यानि स्टब्ड करी इसको संस्कित में कहते हैं सोब इसकर साकह अगला है राइता राइता को संस्कित में कहते हैं दाधेयम नेक्स हमारा है सांबर सांबर को संस्कित में कहते हैं कुईथितम अगला है इडली इडली को संस्कित में कहते हैं शालिपूपह अगला है खिचडी खिचडी को संस्कित में कहते हैं क्रिश्रह या क्रिश्रा अगला जो सब्द है वो है हमारा पुली हुरा पुली हुरा को संस्कित में कहते हैं कसरानम या कसरानाम अगला हमारा है इमिली की चटनी इमिली की चटनी को संस्कित में कहते हैं तृत्यपूर्य पश्टेनम अगला हमारा है पापड पापड को संस्कित में कहते हैं परपटह अगला हमारा है पापड खिलाया पपड़ खिलाया को संस्कित में कहते हैं परी कल्प भध्यम या परी कल्प धर्यम अगला हमारा है चावल पपड यानि राइस पपड इसको संस्कित में कहते हैं शाग वर्धर्यम अगला हमारा है मुंग का पापड इसको संस्कित में कहते हैं मुगद परपटः अगला है हल्वा हल्वा को संस्कित में कहते हैं लपसिका या सम्याह अगला हमारा है पाणी पूरी यानि पाणी पूरी इसको संस्कित में कहते हैं जल पूरी का अगला है समुशा शमुशा को संस्कित में कहते हैं समाशह अगला है पालक पकोडे पालक पकोडे को संस्कित में कहते हैं जिवन्ती पकपटी या जिवन्ती पकवटी अगला हमारा है पकोडी यानि पकोडे इसको संस्कित में कहते हैं पकवटी अगला हमारा है चिप्स चिप्स को संस्कित में कहते हैं काशालुह अगला हमारा है स्नेक्स स्नेक्स को संस्कित में कहते हैं उपहारह अगला है चॉकलेट चॉकलेट को संस्कित में कहते हैं चाकलेकह या चाकलेह अगला हमारा है पिज़ा पिज़ा को संस्कित में कहते हैं पिष्टजा अगला हमारा है वर्गर वर्गर को संस्कित में कहते हैं साक रोटी का अगला हमारा है सैंडविच सेंडविच को संस्कित में कहते हैं संपुटासह अगला हमारा है फ्रूट जैम फ्रूट जैम को संस्कित में कहते हैं पल पाकह अगला है फलों का रश फलों के रश को संस्कित यानि फ्रूट जूस फ्रूड जूस को संस्कित में कहते हैं फल रसहा या फलम रसहा अगला हमारा है आइस क्रीम आइस क्रीम को संस्कित में कहते हैं पयो हियम या पयो हिमम अगला हमारा है मसाला डूसा और मसाला डूसा को संस्कित में कहते हैं सोप इसकर डूसा अगला हमारा है पयांज डूसा या अनियन डूसा इसको संस्कित में कहते हैं पंडाल डूसा या प्लांडू डूसा अगला हमारा है मुंगडोसा मुंगडोसा को संस्कित में कहते हैं मुदगडोसा या मुगदडोसा अगला हमारा है काला ग्राम डोसा काला ग्राम डोसा को संस्कित में कहते हैं मासह दोश या माशह डोशा तला हुआ चना यहीं फ्राइड चना इसको संस्कित में कहते हैं अब्यूशह अगला हमारा है रागी का दाना इसको संस्कित में कहते हैं कोद्रा कबलम अगला हमारा है केक केक को संस्कित में कहते हैं सिग्नद पिश्टकम अगला है कोवा केक कोवा केक को संस्कित में कहते हैं गब्य पिटकह बिस्किट बिस्किट को संस्कित में कहते हैं शुपिश्टकम कोल्डरिंग को संस्कित में कहते हैं सितल पानियम श्ट्रो को संस्कित में कहते हैं नालम च्विंगं को संस्कीत में कहते हैं चर्वकम या चवर्णकम अधर की चटने यानि जिंजर चटने इसको संस्कीत में कहते हैं आध्र कोप शेचनम अगला हमारा है चाई यानि टी इसको संस्कित में कहते हैं चायम अगला हमारा है चाय पाटी यानि टी पाटी इसको संस्कित में कहते हैं सपीतिह अगला है चाय सेंटर यानि टी सेंटर इसको संस्कित में कहते हैं चाय केंद्रम अगला हमारा है ग्रीन टी ग्रीन टी को संस्कित में कहते हैं हरितियाचम अगला हमारा है चाई पाउडर यानि टी पाउडर इसको संस्कित में कहते हैं चाई चूरणम अगला हमारा है चीनी यानि शुगर इसको संस्कित में कहते हैं सरकरा या सकरा अगला हमारा है काफी यानि काफी काफी को संस्कित में भी काफी कहते हैं अगला है कोल्ड रिंग काफी यानि कोल्ड काफी कोल्ड काफी को संस्कित में कहते हैं सीतल काफी अगला है काफी पाउडर काफी पाउडर को संस्कित में कहते हैं काफी चूरणम अगला है शोड़ा पानी शोड़ा पानी को संस्कित में कहते हैं बिक्षार जलम अगला है गुड़ पानी यानि जगरी वाउडर इसको संस्कित में कहते हैं गुड़ पानकम अगला है सर्वत सर्वत को संस्कित में कहते हैं फल पानियम अगला है कोवा कोवा को संस्कित में कहते हैं गब्या अगला है चावल चावल को संस्कित में कहते हैं अन्नम या तुरंडुलह अगला हमारा है पके हुए चावल पके हुए चावल को संस्कित में कहते हैं उप इस्करत तोदनम अगला हमारा है दही चावल दही चावल को संस्कित में कहते हैं दद्यनम अगला हमारा है फुला हुआ चावल फुले हुए चावल को संस्कित में कहते हैं लाज़ा अगला हमारा है नीबू चावल नीबू चावल को संस्कित में कहते हैं जंबीरोंदोनम यानि जंबीरोंदोनम अगला हमारा है तला हुआ या तला भुना चावल इसको हम संस्कित में कहते हैं भरती नातनम यानि भरजी नातनम अगला हमारा है आम चावल यानि मेंगो राइस इसको हम कहते हैं आमरो दनम अगला हमारा है धान का चावल इसको हम संस्कित में कहते हैं पृत्वकम नग्स हमारा है कटे हुए चावल के साथ आलू चिफ्स इसको हम कहेंगे आलू पृतुकम अगला हमारा है दही बड़ा दही बड़ा को संस्कित में कहेंगे दधिव टिका अगला हमारा है बड़ा बड़ा को संस्कित में कहते हैं माशवटिका यानि मासवटिका अगला हमारा है चाज यानि बटर मिल्क इसको संस्कित में कहते हैं त्रकम या तक्रम अगला हमारा है मिल्क यानि दूद दूद को संस्कित में कहते हैं शिरम या यक्षिरम अगला हमारा है दूद क्रीम यानि मिल्क क्रीम इसको संस्कित में कहते हैं मस्तू अगला हमारा है मक्खन यानि बटर इसको संस्कित में कहते हैं नवतिनम अगला हमारा है घी घी को संस्कित में कहते हैं घृतम इसके बाद आता है सहद सहद को संस्कित में कहते हैं मधू अगला है लसी लसी को संस्कित में कहते हैं श्वादुमथितम अगला हमारा है खीर खीर को संस्कित में कहते हैं पर्मानम अगला हमारा है भात भात को संस्कित में कहते हैं भक्तम या अंधस अगला हमारा है सिवई सिवई को संस्कित में कहते हैं शुत्रिका अगला हमारा है सिवई खीर सिवई खीर को संस्कित में कहते हैं शुत्रिका पायशम अगला हमारा है मशूर पाक मशुर पाक को संस्कित में कहते हैं मैशुर पिश्टकम अगला हमारा है सेवेगे की खीर साविक की खीर को संस्कित में कहते हैं शूत्र कापायाशम अगला हमारा है रसम रसम को संस्कित में कहते हैं शारह अगला सब्द हमारा है अंकुरित यानि स्प्राउट्स इनको संस्कित में कहते हैं अंधकुराह या अंकुराह अगला हमारा है चना चने को संस्कित में कहते हैं चनकाह अगला हमारा है अंकुरित चना अंकुरित चने को संस्कित में कहते हैं चनका कुराह अगला हमारा है अंकुरित मुंग फली इसको संस्कित में कहते हैं कला या अंकुराह अगला हमारा है अंकुरित मुंग अंकुरित मुंग को संस्कित में कहते हैं मुद गांकुराह अग्रा हमारा है आग्रा हल्वा आग्रा हल्वा को संस्कित में कहते हैं आग्रा है वर्स्ती या आगार श्वती अग्रा हमारा है शीरा शीरा को संस्कित में कहते हैं मोहन भोगह इसके बाद हमारा है चकली और चकली को संस्कित में कहते हैं सस्कुली या सस्कुली हमें उम्मीद है कि हमारे चैनल द्वारा दी गई information आप के लिए useful होगी ऐसी ही और useful वीडियो के लिए आप हमारे इस चैनल को subscribe and like जरूर करें और अपने friends के साथ share भी जरूर करें Thank you Thank you